जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम बाबा रामदास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल DaddaKiKhariKhari। तो साहब धरना जगत, <laughs> तो धरना जगत का समाचार ये है कि विनेश फोगाट IOA की adhoc committee से बोली कि मैं बोर हो गई बहुत धरने धुरने दे के, थोड़ा मैं हांड आऊं, थोड़ा मूड फ्रेश कर आऊं। तो हमारी IOA की एक adhoc committee है, उसके अध्यक्ष हैं श्री भूपेंद्र सिंह बाजवा। वो बिल्कुल लेट गए। ओ जी मैडम, मैडम, अरे हमारा तो सौभाग्य अहोभाग्य कि मैडम का विदेश घूमने का मूड हुआ। तो मैडम आप जमीन पे पैर मत रखो, मैं लेट जाता हूं, मेरे ऊपर से निकलो जी। तो बाजवा साहब लेट गए सर। तो मैडम जब बाजवा साहब के आगे से निकली तो वहां पे देखा कि डीजी साई संदीप प्रधान जी भी लेटे हुए हैं कि मैडम पैर में मोच आ जाएगी, जमीन पे पैर नहीं रखना, मारे ऊपर के लिकड़ो जी। इतनी बड़ी मेडलिस्ट हो आप, इतनी बड़ी खिलाड़ी हो देश की, आप जमीन पे पैर रख के जाओगी? ना ना, लाल कारपेट बिछा रखा है जी। और मैडम गर्मी बहुत है, धूप में नहीं जाना, धूप में निकला न करो रूप की रानी, गोरा रंग काला पड़ जाएगा। तो छत तो डीजी साई संदीप प्रधान और भूपेंद्र बाजवा ऐसे पीछे पीछे छाता तान के चलने लगे। और मैडम कहां को चली? मैडम चली, बोली बोले मैं वर्ल्ड रैंकिंग खेलने जाऊंगी। अच्छा जी ले ले, हमारे ओ भाग्य। तो अब मैडम 13 से 16 जुलाई world ranking series tournament खेलने जाएंगी Budapest Hungary. वैसे हंगरी से कुछ याद आया आपको? इनका कोच हंगरी में ट्रेनिंग, उसकी घराली को मुल्तानी मारती थी ये, याद आया कोच ओलंपिक से पहले? क्या नाम था उसका? वॉलर अकॉस था ना शायद, हाँ, हंगेरियन कोच। तो adhoc committee और साई इनके आगे बिछ गई टॉप्स। तो adhoc committee ने पूछा कि पर इनके तो हम टीम ही नहीं भेज रहे, क्योंकि लगातार 3 वर्ल्ड रैंकिंग सीरीज में हमने टीम भेज दी, तो चौथी में भेजने का कोई पर्पस भी नहीं है और टीम भी नहीं, मतलब बच्चे जाना भी नहीं चाहते हैं।
तो मैडम क्या बोली, कोई बात ना, मैं अकेली चली जाऊंगी। बोले हाँ जी हाँ जी ले। अब साई और adhoc committee जो कि WFI का काम देख रही है, वो तो जमीन पे पहले ही लंबी लेटी हुई है, टांगे वांगे खोल के। तो अब मैडम ऑल अलोन, एकला चलो रे, एक one man team world ranking series tournament में भाग लेने जा रही है। विनेश फोगाट जा रही हैं वर्ल्ड सीरीज खेलने, और दो बहुत महान कोचेज adhoc committee ने अपने सलाहकार रखे हैं। एक है श्री ज्ञान सहरावत, एक है श्री अशोक गर्ग, ये सलाहकार हैं। तो मैं ये सोच रहा हूं कि adhoc committee, भूपेंद्र बाजवा तो वो तो खुद कहते हैं भाई देखो मन ना कुछ बेरा नहीं है, वो तो कोई वुशु वाशु कोई गेम होती है उसके अध्यक्ष हैं, और उनको वो तो खुद कहते हैं भाई देखो मुझे रेसलिंग वेसलिंग का कुछ मालूम नहीं है। तो सलाहकारों ने कहा भेज दो भेज दो, कुछ ना हट जाओगी फिर मूड फ्रेश हो जाएगा, बहुत थक रही है। तो चार महीने तक जो धरना दे रही थी, अभी तीन दिन पहले सनफ्लावर सूरजमुखी का एमएसपी मांग रही थी पिपली में और पटियाला में कि किसानों की आमदनी दुगनी करो, किसान एकता जिंदाबाद, मजदूर एकता जिंदाबाद, जय जवान जय किसान जय पहलवान। चार दिन पहले आज बोली मैं तो कुश्ती लड़ूंगी ईब। तो भैया Gyan Sehrawat and Ashok Garg and DG SAI and Bhupendra Bajwa ad hoc committee, sports में एक शब्द होता है, शायद आपने भी सुना हो, वैसे गूगल कर लेना, उसको कहते हैं fitness. भैया fitness विटनेस चेक करी है? आपको मालूम है चर्बी नापने का एक यंत्र होता है, उसमें ऐसे नहीं यहां बॉडी पे ऐसे जहां की चर्बी नापनी हो, शरीर के विभिन्न अंगों में विभिन्न चर्बी होती है ना, बॉडी फैट जिसको बोलते हैं। तो शरीर की चर्बी नाप ली होती कितनी बढ़ गई, अरे भाई वर्ल्ड क्लास एथलीट है तो इनका तो डाटा भी होगा, fitness के कुछ टेस्ट होते हैं वो कर लिए होते। ट्रायल तो खैर देनी नहीं, ट्रायल का नाम नहीं लेगा भाई कोई सा भी, ट्रायल ट्रायल हम ना दिया करते, ट्रायल की तो असली लड़ाई थी। इसलिए world ranking series तो पहले ट्रायल शब्द, ट्रायल शब्द डिक्शनरी में तो काट दियो भाई, मेरे तो बुरा कोई नहीं होगा, ट्रायल मैं नहीं दूंगी। तो ट्रायल तो चलो खैर लेनी नहीं है, इतने बड़े पहलवान की ट्रायल भी बेइज्जती कराओगे, इतना बड़ा पहलवान जूनियर पहलवान के लिए लड़ेगा, तो ट्रायल तो आप ले नहीं सकते। चलो खैर बड़ा खिलाड़ी है भाई, आफ्टर ऑल fitness के टेस्ट ले सकते हैं, फिजिकल fitness तो चेक कर सकते हैं। आपको मालूम है यही विनेश फोगाट क्या करती थी, ओ हमारे पर जंतर मंतर पर धरने दबा रहे हैं, एक दिन की प्रैक्टिस में आदमी एक साल पीछे हो जाए। ये डायलॉग यही बोले थे ना इन्होंने जंतर मंतर से, हमारी प्रैक्टिस बहुत कीमती होती है, हम पहलवान हैं, एक दिन की प्रैक्टिस भी मिस कर दो तो एक साल पीछे चले जा है आदमी। तो जरा भाई एक मैथमेटिक्स का एक सिंपल सा क्वेश्चन काटियो कि एक दिन की प्रैक्टिस मिस करने से यदि एक पहलवान एक साल पीछे होता है तो चार महीना प्रैक्टिस मिस करने से कोई पहलवान कितने साल पीछे जा सका है। मन तो ऐसा लगा जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी ना, जब चला उतना पीछे चला जाएगा। तो चार महीने से तुम जंतर मंतर पे धरने दे रहे थे और नेतागिरी कर रहे थे, पैंतीस चालीस दिन तो तुमने लगातार धरने दिए हैं और संसदों का घेराव किया है और किसानों के साथ घूम घूम के पंचायतें की है और एमएसपी मांगी है और world ranking series खेलने जा रहे हो। मजाक बना रखा है क्या? खर्चा दे रही है टॉप्स, केंद्र सरकार की स्कीम है, टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, मतलब ओलंपिक के पोडियम पे निगाह है हमारी, हमारी छोरी ओलंपिक के पोडियम पे खड़ी होगी। पोडियम कहते हैं वो जो विक्ट्री स्टैंड होता है जिस पे मेडल पर आए जाए। छोरी सूरजमुखी का एमएसपी मांग रही है, जय जवान जय किसान जय पहलवान कर रही है। ये बोली मैं Budapest Hungary में world ranking series खेलने जाऊंगी। Fitness नाम की चीज नहीं, वजन बढ़ के हो गया साठ किलो, लड़ना है शायद तिरपन में या पचपन किलो में, ऐसे कुछ।
पांच किलो वजन घटाएगी ना, इतनी लंबी जीभ, इतनी लंबी जीभ निकल के बाहर आ जाएगी, और जीभ के अलावा और पता नहीं क्या क्या निकल जाएगा पांच किलो वजन घटाने में। खैर रैंकिंग सीरीज में दो किलो की छूट मिलती है फिर भी, और अनफिट आदमी पे वजन नहीं घटाया करते। तो भैया टॉप्स वालों, बाजवा साहब तो चलो उम्मी है, उनकी माफ है, पर मैं मुझे नहीं समझ में आ रहा कि ये दो सलाहकार जो बिठाए हैं ये कौन सी सलाह दे रहे हैं। इनको सलाह किसने दी कि एक चार महीने से अनफिट प्लेयर को आप world ranking series tournament खेलने भेज दो, वो भी ऑल अलोन, कोई टीम नहीं जा रही, एक अकेली लड़की खेलने जा रही है, साथ में एक उसका कोच और उसका फिजियो जा रहा है। आप इसको जस्टिफाई कैसे करेंगे ये बताइए। अब मुझसे सुन लो, बात यह है कि घर बैठ जाना इतना आसान नहीं होता, वो भी इतना रायता फैलाने के बाद घर बैठ जाना। तो इनके क्या-क्या प्लानिंग्स हैं ये तो भगवान जानता है इनके मन में क्या चल रही है, पर इनकी है पूरी सेटिंग हंगरी में। ये वर्ल्ड चैंपियन जो world ranking series हो रही है ये हंगरी बुडापेस्ट में हो रही है। वहां इनका एक पर्सनल कोच था पुराना, वॉलर अकॉस, वो और इसकी घरवाली से इनकी बहुत तगड़ी सेटिंग है। ये बुडापेस्ट जा रही है, ये कोई world ranking series खेलने नहीं जा रही, ये जा रही है बुडापेस्ट वॉलर अकॉस के पास। अब ये जो विदेश में जो जाते हैं ना ट्रेनिंग करने और बीस-बीस दिन के जाते हैं ना, ये सिर्फ वहां ट्रेनिंग ही नहीं होती, और भी बहुत कुछ होता है। बहुत गोली सिक्का एम्यूनेशन बनता है वहां, खिलाड़ियों का भी एक एम्यूनेशन होता है, इसको हम लोग देसी भाषा में गोली सिक्का बोलते हैं। तो मैं एक बात दावे से कहता हूं, जब वहां से ये तुरंत वापस आएगी ना, इसका नाडा या वाडा में से कोई सा डोप टेस्ट करा लियो, ये अपना गोली सिक्का लेने, इसके सामान की तलाशी ले लिए कस्टम्स पे, या नाडा और वाडा को तो हक होता है ना, नाडा को, नेशनल डोपिंग एजेंसी को, कि किसी भी खिलाड़ी को कभी भी छापा मार के उसकी तलाशी ले सकती है उसके रूम की, और कभी भी उसका सैंपल ले सकती है। तो ये जितने हैं एक बार इनका जरा डोपिंग के लिए सैंपल ले लो, पोल खुल जाएगी। मैं आरोप लगा रहा हूं बाकायदा, और कोई हिंदुस्तान का पत्रकार इतनी खोज नहीं करेगा। ब्रेकिंग न्यूज चलाने वाले पत्रकार, नेशनल मीडिया, कोई ये बात आपको नहीं बताएगा। ऐसा है जी, world ranking series में कोई इनको खड़ा भी नहीं होने देगा मैट पे। अनफिट लोगों का प्लेटफॉर्म नहीं है वो, कोई सैफ गेम्स नहीं हो रही, वो कोई कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप नहीं है जिसका स्टैंडर्ड सोनीपत डिस्ट्रिक्ट जैसा हो कि श्रीलंका, एक पहली कुश्ती भूटान से आई, दूसरी कुश्ती श्रीलंका से आई, तीसरी कुश्ती मालदीव से आई। लो जी, हमारी छोरी ने कॉमनवेल्थ में गोल्ड मेडल जीत लिया। फाइनल कुश्ती किससे थी? मालदीव से। यही स्टैंडर्ड होता है एग्जैक्टली। मतलब मेरे शब्दों को मत पकड़िए, मेरा भाव पकड़िए कि कॉमनवेल्थ गेम्स और कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप का ये स्टैंडर्ड है, मालदीव भूटान वाला। तो world ranking series Commonwealth नहीं है, सैफ गेम्स नहीं है, world ranking series है। और एक एक टीम से तीन तीन खिलाड़ी भी आते हैं। तो वहां पे विनेश फोगाट खेलने नहीं जा रही हैं। और मुझे तो कान में कुछ लोगों ने कुछ और बातें भी बताई हैं, हो सकता है वापस नहीं आ, वहीं से वहीं भाग जा बाहर ही बाहर। पता है क्यों? क्योंकि इस केस में जेल जाना तय है। हाँ जी, ये जो इन्होंने रायता फैलाया है ना जंतर मंतर का, साल छह महीने के अंदर Braj Bhushan Sharan Singh कोर्ट से बाइज्जत बरी होंगे। ये केस पहली हियरिंग में ही खारिज होने लायक है, क्योंकि कोई प्रूफ, तथ्य, एविडेंस है ही नहीं। और इसके बाद जो इनके बंबू आएगा ना, 700 किलोमीटर लंबा, 700 किलोमीटर लंबा बंबू, तो अब आएगा मजा। तो हो सकता है ये बाज भी जा, पकड़ के रखी हो इसने। तो साहब ये है समाचार। और टैक्स पेयर्स मनी, मेरे आपके पैसे पे Budapest Hungary की सैर हो रही है। एक अकेले आदमी की टीम भेजी जा रही है। WFI का चुनाव बाजवा साहब ने 4 दिन और आगे खिसका दिया है। चलिए देखते हैं कितने दिन बचोगी। एक दिन तो आएगा ना ऊंट पहाड़ के नीचे।
तो साहब ये समाचार है आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। मेरा नया नाम है खोजी बाबा, तो खोजी बाबा ने एक और खोज कर ली है, अगले वीडियो में बताऊंगा। हमारी एक पहलवान ने कही थी ना, मारा शोषण हो गया, एक ने न्यू कही मारे घर में ही हो गया। तो शोषण, एक और शोषण होया है, उसको आर्थिक शोषण बोलते हैं। हमारी एक बहुत बड़ी पहलवान का आर्थिक शोषण उनके घर के अंदर कर दिया, सारे पैसे खा गए। ये फ्रस्ट्रेशन थी इनकी, जो इनको अपने घर में जो प्रताड़ना मिली है ना सालों सालों तक, वो भड़ास इन्होंने जंतर मंतर पर बैठ के निकाली है Braj Bhushan Singh के खिलाफ। मैंने कहा ये सब मनोरोगी हैं, इनके घर में जो इनके साथ व्यवहार हुआ है ना, वो भड़ास निकाली इन्होंने। तो इनके साथ इनके घर में इनका आर्थिक शोषण कैसे हुआ ये अगले वीडियो में बताऊंगा, थोड़ी आप लोगों की उत्सुकता भी बनी रहेगी। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.